अगे ख़बर आ रही है बिहार में हेलमिट चेकिंग को लेकर बिहार में जम्मुई में वाहन चेकिंग के दोरान एक अजीब सी घटना देखी गई है सोसल मीडिया पर वाहन चेकिंग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है इस वीडियो को देखने के बाद लोग भीहार पुलिस प्रसासन पर तरह-तरह के सवाल उठा रहे हैं वीडियो तब का है जब जमुई पुलिस की तरफ से चेकिंग की अभियान चलाया जा रहा था वीडियो में नजर आ रहा है कि बिना हेलमिट के स्कूटर चला रहे दो युखकों को रुकने की कोशिश में पुलिस वाले ने उन पर लाठी वरसा रहे है जब स्कूटर वाले भागने की कोशिश कर रहे थे तभी दूसरे पुलिस वाले ने चलती गाड़ी को धक्का मार कर दोनों को नीचे गिरा दिया जब कॉंस्टेबल को यह एहसास होता है कि कोई उसका वीडियो बना रहा है तो यह सीधे वहां से निकल जाता है पुलिस की इस कारेवाही में दोनों युगों को मामूरी चोट आई है खायली वक की पहचान वरहर थाना च्शेदर के जबातरी निवासी संतोस कुमार की रूप में हुई है संतोस सदरस्पतार से अपने बीमार इस्तेदार से मिलकर घर लोट रहा था